दोस्तों, India post payment bank आप सभी के लिए एक बहुत ही बढ़िया बिजनेस अपॉर्चुनिटी लेकर के आया है, जिसमें कि आप सभी लोग india post payment bank के साथ में जुड़ करके उनका एक बीसी पॉइंट लेकर के india post payment bank की जो भी सर्विसेज हैं आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो। उसके बदले में अच्छी खासी कमाई आप कर सकते हो। और यही नहीं, आप आधार सेंटर का भी काम अपने बीसी पॉइंट पर ले सकते हो। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि india post payment bank के बीसी पॉइंट पर कौन कौन सी सर्विसेज अवेलेबल है और कैसे हमें एक बीसी पॉइंट के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना, सारी चीजें आपको लाइव देखने को मिलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी लोग अगर बीसी पॉइंट को लेना चाहते हो तो india post payment bank की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप सभी को इसी पे आ जाना है। अब यहाँ पर india post payment bank आज की डेट में बैंकिंग के भी काम करता है, इसी के साथ में आधार से जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज है उनमें भी काम करता है। अब यहाँ पर बीसी पॉइंट जो अपॉइंट किए जा रहे हैं उनके बारे में अगर आप सभी को जानना है तो इसका एक नोटिफिकेशन जारी किया गया india post payment bank की तरफ से, जिसमें कि अगर उसे हमें देखना है तो हमें सर्च करना है यहाँ पर बीसी। अब जैसे मैंने यहाँ पर सर्च किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि India post payment bank invite application for appointment individual business correspondent. तो हमें क्या करना है, इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि india post payment bank के जो बीसी पॉइंट है वो पैन इंडिया ओपन किए जा रहे हैं, जो कि आम लोगों को जो सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करेंगे। अब यहाँ पर इस बीसी पॉइंट के लिए कौन कौन लोग एलिजिबल होंगे जो अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर देखोगे, जिसके लिए आप देखोगे कोई भी रिटायर्ड बैंक का एम्प्लॉई इसके लिए अप्लाई कर सकता है, कोई टीचर अप्लाई कर सकता है। इसी के साथ में नीचे की तरफ आप देखोगे कि यहाँ पर किराना स्टोर, मेडिकल स्टोर वाले भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यही नहीं, कॉमन सर्विस सेंटर यानी कि सीएससी या फिर सेल्फ हेल्प ग्रुप जो लोग चला रहे हैं वो लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर india post payment bank बहुत ही बेहतर अपॉर्चुनिटी लेकर के आया है, जिसमें कि आप सभी लोग काम करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। अब यहाँ पर काम कौन कौन से करने होते हैं उसके लिए भी आप सभी को बता देता हूं। तो इसके लिए आप सभी को एक टैब दी गई है सर्विस रिक्वेस्ट की, जिसमें कि आप सभी को आईपीपीबी कस्टमर्स का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे तो आप यहां पर देखोगे कि कैश विड्रॉल हो गया, डिपॉजिट हो गया, आधार सीडिंग का काम हो गया, आधार कार्ड से मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को अपडेट करने का काम हो गया, री केवाईसी करने का काम हो गया, या फिर पैसे का लेन देन करने के जो भी India post payment bank के काम है वो आप कर सकते हो, लाइफ इंश्योरेंस सेल कर सकते हो, टू व्हीलर का इंश्योरेंस कर सकते हो। इसी के साथ में गवर्नमेंट की कई सारी, जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे कि योजनाएं हैं उनका भी लाभ लोगों को आप प्रोवाइड करा सकते हो। और यहाँ पर चाइल्ड एनरोलमेंट हो गया या फिर आधार सेंटर का जो काम है वो भी आप इसके थ्रू कर सकते हो। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आप सभी को एक फॉर्म दिया गया है, लेकिन ये जो फॉर्म है ये फॉर्म है आम लोगों के लिए जो इस सर्विसेज को अवेल करना चाहते हैं, इन सर्विसेज को लेना चाहते हैं। तो हमें तो चाहिए एक सेंटर, तो इसके लिए हमें क्या करना है, सर्विस रिक्वेस्ट की टैब पे अगेन आना है और यहाँ पर नॉन आईपीपीबी कस्टमर के सेक्शन पे जैसे आप आओगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने कुछ और भी ऑप्शन आते हैं, जिसमें कि आप सभी को एक लास्ट ऑप्शन देखने को मिलता है पार्टनरशिप विद you. तो हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि कई सारी पार्टनरशिप टाइप यहाँ पर दी गई है, जिसमें कि हम एक बीसी पॉइंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इंडिविजुअल बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ये जो ऑप्शन दिया गया है इसी पे क्लिक करना है। इसके बाद में नीचे की तरफ जो फॉर्म दिया गया है इस फॉर्म में जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन हमसे मांगी जा रही है, जैसे कि हमारा नाम हो गया, तो सबसे पहले तो मिस्टर मिसेज जो भी नाम के आगे आप लगाते हैं सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप फर्स्ट नेम लास्ट नेम अपना फिल कर देंगे। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है, ईमेल आईडी फिल कर देना है। इसी के साथ में यहाँ पर एड्रेस फर्स्ट लाइन के सेक्शन में, एड्रेस सेकंड लाइन के सेक्शन में आपका जो कंप्लीट एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर फिल कर लेना है। देन यहाँ पर आपको अपना पिन कोड फिल कर देना है। अब जैसे आप पिन कोड को फिल करोगे तो आपके पिन कोड पे जो भी नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस होगा वो यहाँ पर आप सभी को शो हो जाता है। तो यहाँ पर आप सभी का जो भी पोस्ट ऑफिस है जो आपके घर के पास में नजदीक है उसको आप सभी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अब जैसे आप पोस्ट ऑफिस का सिलेक्शन करोगे तो आप नीचे की तरफ देखोगे कि सब डिस्ट्रिक्ट, डिवीजन, इसी के साथ में रीजन और स्टेट यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो चुका है। आप सभी लोग एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट के सेक्शन में आओगे। अब यहाँ पर आप सभी को जो भी रिक्वायरमेंट है उसके बारे में आप सभी को बताना है। जैसे कि हम यहाँ पर एक बीसी पॉइंट लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जिस तरीके से हम एक एप्लीकेशन लिखते हैं शॉर्ट शब्दों में यहाँ पर हमें लिख देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि माय नेम इज रमेश और मैं एक बीसी पॉइंट लेना चाहता हूँ जिसमें कि आम लोगों को मैं आसपास में जो भी बैंकिंग सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करना चाहता हूँ। India post payment bank की जो सर्विसेज हैं वो मैं देना चाहता हूँ और आसपास के लोगों को काफी इसके लिए मशक्कतें होती हैं, दिक्कतें होती हैं। अगर आप बीसी पॉइंट प्रोवाइड कर देंगे तो ये जो सर्विसेज हैं लोगों को मैं आसानी से दे पाऊंगा। ये लिखने के बाद में आप सभी को यहाँ पर I agree का जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इस कैप्चा कोड को सेम वैसे ही फिल कर देना है। देन आप सभी को यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली यहाँ से दर्ज हो चुकी है। India post payment bank अब इसको इंटरनली वेरीफाई करेगा, जिसमें कि जो भी आपने पोस्ट ऑफिस का सिलेक्शन किया होगा उनकी तरफ से अब आप सभी को कांटेक्ट किया जाएगा और आगे का जो प्रोसेस होगा वो आप सभी को बताया जाएगा, जिसमें कि आप सभी को अगर इस एप्लीकेशन का स्टेटस जानना है या आगे आप सभी को क्या करना है इसके बारे में आप सभी को जानना है तो इसके लिए आप सभी को फिर से अगेन यहाँ पर बीसी सर्च करना है और यहाँ पर आप सभी के सामने वही जो नोटिफिकेशन है ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आप यहाँ पर देखोगे कि एक एप्लीकेशन फॉर्म भी यहाँ पर दिया गया है। ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है आप सभी को क्लिक here download के ऑप्शन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। अब आप सभी के सामने यहाँ पर एक पीडीएफ फॉर्म ओपन हो जाता है, जिसमें कि आप सभी लोगों को यहाँ पर एक अपनी फोटो चिपकानी है और जो भी डिटेल्स फॉर्म पर आप सभी से मांगी जा रही है कंप्लीट फिल कर लेनी है। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर अपना आईडी नंबर फिल कर देना है और आपको यहाँ पर अपनी बैंकिंग डिटेल फिल करनी है। देन यहाँ पर अपनी जो सिग्नेचर है कंप्लीट कर देने हैं और यहाँ पर फॉर्म नंबर 60 इसको भी आप सभी को फिल कर लेना है। देन यहाँ पर आप सभी को एक डॉक्यूमेंट भी इसमें अटैच करना होगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कई सारी आईडी प्रूफ दी गई हैं, इनमें से कोई भी आप डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। अभी जो फॉर्म है फिल करने के बाद में आप सभी को यहाँ पर सर्कल एंड ब्रांचेस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसपे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने india post payment bank का जो इसके लिए डेडिकेटेड ऑफिस होगा उसकी जो डिटेल है आप सभी को शो हो जाएंगे, जिसमें कि आप सभी को सेलेक्ट स्टेट के सेक्शन में आना है। अब यहाँ पर अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे तो आप सभी के आसपास में जो भी इनके इंडिया पोस्ट के ऑफिस होंगे आप सभी को शो हो जाएंगे। इसी के साथ में उनकी जो हेड ऑफिस की ईमेल आईडी है वो भी यहाँ पर आप सभी को शो हो जाती है। इसी के साथ में जो भी ब्रांच का हेड होगा उसकी डिटेल आप सभी को मिल जाती है। अब यहाँ पर आप जा करके भी इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप सभी लोग यहाँ पर ये जो ईमेल आईडी है ये ईमेल आईडी पर आपने यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट स्कैन करे हैं इस फॉर्म को भरने के साथ ही में वो सारे डॉक्यूमेंट इस ईमेल आईडी पर फिल करने हैं और आप चाहें तो फिजिकली इनके पास में जा करके मिल सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे सारे ही स्टेट की पूरी लिस्ट दी गई है। अगर हम यहाँ पर बिहार सेलेक्ट करेंगे तो, तो देखोगे कि यहाँ पर पूरी लिस्ट चेंज हो चुकी है। बिहार के जो अथॉराइज्ड ऑफिसर्स हैं उनकी जो डिटेल है यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो इस तरीके से आप सभी लोग india post payment bank के बीसी पॉइंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो है आगे की प्रोसेस के लिए किस तरीके से कॉन्टेक्ट करना है उसका भी प्रोसेस मैंने बता दिया है। तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफी पसंद आया होगा। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, किसी भी तरीके की और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।